मेटल सेक्टर में एक बहुत बड़ी रैली आ चुकी है दोस्तों, क्योंकि मेटल सेक्टर इतना प्रोडक्शन की डिमांड आ रही है जितना इंडिया के अंदर प्रोडक्शन बनता भी नहीं है दोस्तों। अगर उसी के साथ हम अगर बात करें मेटल सेक्टर, जैसे कि अभी देखो इलेक्ट्रिक कार बनाने से लेकर तो छोटे छोटे नॉर्मल अगर बच्चों के खिलौने तक मेटल की ज़रूरत है। भाई देखो इलेक्ट्रिक कार बनाने के लिए भी कॉपर की ज़रूरत है। तो आज हम ऐसे ही शेयर के ऊपर बात करेंगे दोस्तों जो कि copper as well as metal, मतलब मेटल के कॉपर, स्टील, उसी के साथ अदर प्रोडक्ट भी तैयार करता है दोस्तों, उसी के बारे में जानेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर हमारे चैनल पर आप न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं। आइए दोस्तों चालू कर स्टार्ट करते हैं। तो हम जिस शेयर के बारे में बात करना चाहते हैं वो वेदांता है दोस्तों। वेदांता की अगर बात करें तो भाई क्या कहना है इस शेयर का, जिसने मुनाफे का तो तगड़ा रिटर्न दे चुका है आज तक के बारे में। दोस्तों अगर इसकी बात की जाए दोस्तों, ये स्टॉक 94 रुपीज़ से हर कोई रिकमेंडेड करता है कि भाई बाय करो, बाय करो, बाय करो। जैसे कि मोतीलाल ओसवाल ने फर्स्ट टारगेट दिया 130 का, उसके बाद 270, डायरेक्ट अभी 300। भाई देखो मोतीलाल ओसवाल जैसे भी आरजे ने तक कहा है कि भाई वेदांता में एक रैली आना तय है। अगर हम वेदांता की बात करें दोस्तों, अगर सिक्स मंथ की भी बात करें दोस्तों, तो देखिए सिक्स मंथ में भी 54% का रिटर्न दिया। उसी के साथ साथ अगर दोस्तों हम बात करें वन ईयर की, तो वन ईयर में भी भाई इसने 126% का रिटर्न दिया। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें वन मंथ की भी, देखो दोस्तों वन मंथ में भी इसने ज़्यादा गिरावट नहीं दिखाई है दोस्तों। उसी के साथ अगर हम बात करें फाइव ईयर की, तो फाइव ईयर में भी भाई तगड़ा मुनाफा है, जैसे कि 86% का रिटर्न है। अगर उसी के साथ अगर इसकी हम बात करें दोस्तों कि डीलिस्टिंग होने वाली कंपनी जो फेल हो गई, देखो भाई क्योंकि एलआईसी ने खुद कहा कि इस शेयर का valuation, true valuation three three hundred plus है, तब जाके नाइन्टी फोर रुपीज़ का शेयर पहुंचा टू फिफ्टी टू पे। देखो दोस्तों वन ईयर अगो अगर उसी की बात की जाए दोस्तों तो 96, 94 के आसपास ये शेयर चलता था कोविड की वजह से। अगर उसी के साथ देखो दोस्तों अगर रैली बनती गई तो डायरेक्टली रैली आके 180 पे रुक गई दोस्तों। उसी के साथ साथ अगर हम बात करें तो डायरेक्टली 231 और आज 252। अगर उसी के साथ साथ हाई पॉइंट की भी बात करें ना दोस्तों उसकी, तो 288 है। देखिए दोस्तों 300, जबकि एलआईसी ने कहा था खुद कि चीप वैल्यूएशन पे शेयर को मत बेचो, जबकि अनिल अग्रवाल चाहते थे कि 50% जो स्टेक है उनके पास और जो बचा 50% वो भी एक्वायर कर लें। तो ये तो पॉसिबल नहीं था, क्योंकि देखो दोस्तों सभी को पता था कि वेदांता एक मल्टीबैगर स्टॉक है। अगर उसी के साथ साथ अगर हम बात करें इसके फाइनेंशियल्स की, अगर उसी के साथ देखिए दोस्तों, अगर आपको मैं इसका टारगेट भी बता देता हूं दोस्तों, अगर इसके बाद बात करें ना टारगेट की, देखिए दोस्तों neutral on Vedanta target price 300 Motilal Oswal. अगर मोतीलाल ओसला, ओसवाल जैसे लोग अगर इस वेदांता जैसे शेयर को अगर 300 का टारगेट देते हैं ना दोस्तों, समझ जाओ कि कुछ तो इसके अंदर मल्टीबैगर है। अगर उसी के साथ साथ हम बात करें दोस्तों इसके फाइनेंशियल की, देखो दोस्तों जो ये कंपनी है वो ऑलरेडी एंगेज है बिजनेस में जो कि मेटल से जुड़ी हुई है, जैसे कि एल्यूमिनियम, कॉपर, आयरन, इस तरह की प्रोडक्ट्स ये तय बनाते हैं। अगर इसका मार्केट कैप भी देखा जाए ना दोस्तों तो भी बहुत ही तगड़ा मार्केट कैप है 93,000 का। तो मेटल सेक्टर की सबसे दिग्गज कंपनी है दोस्तों, इसके, इसके बारे में बात किया जाए तो दोस्तों अगर इसका डिविडेंड यील्ड भी देखा जाए ना दोस्तों तब भी बहुत ही बढ़िया है, 3% का डिविडेंड है, लगभग 4% मान ही लो दोस्तों। अगर उसके साथ साथ हम बात करें दोस्तों कंपनी के बारे में तो एकदम पहली बात तो बता दूं दोस्तों कि ये कंपनी पूरी डेप्थ फ्री है, उसका सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल भी कंपनी है। उसी के साथ साथ अगर हम इसकी बात करें दोस्तों अगर नेट सेल्स की, तो देखिए दोस्तों 2017 की बात करेंगे तो 2017 में इसने लगभग 72,000 के आसपास सेल की थी। अगर उसी के साथ 21 की भी बात करें दोस्तों 88 की है दोस्तों। अगर तो वहीं अगर हम इसकी नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों, देखो दोस्तों प्रॉफिट बिफोर टैक्स ये तो ज़रूरत नहीं क्योंकि हमें नेट प्रॉफिट की इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा ज़रूरत है दोस्तों। अगर नेट प्रॉफिट की भी बात की जाए ना 21 में दोस्तों इसकी 11,000 करोड़ प्रॉफिट है दोस्तों, 11,000 करोड़। अगर उसी के साथ साथ अगर पिछली ईयर में बात करें जबकि कोविड था, कोविड में सभी को नुकसान झेलना पड़ा था तो इसको भी झेलना पड़ा है भाई। तो इसको देखिए दोस्तों 6,000 करोड़, जबकि अनिल अग्रवाल इसी समय में इस कंपनी को डीलिस्ट करवाना चाहते थे। अगर उसी के साथ साथ अगर हम पिछले कुछ रिजल्ट देखें क्वार्टर के, तो ईयर ऑन ईयर के, तो 7,000, 10,000, 6 माइनस माइनस प्लस फिर से दोस्तों। अगर उसी के साथ साथ अगर हम दोस्तों इसकी बात करें रिजर्व्स की, रिजर्व्स भी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। अगर बात किया जाए देखो ईयर ऑन ईयर बेस पे रिजर्व भी बढ़ते हुए नजर आएंगे आप सभी को। देखिए दोस्तों 60,000, 2017, 62, 62, उसके बाद दोस्तों फिर से कोविड, कोविड की वजह से 54 और नाउ देन 61,000। तो अगर इसी के साथ साथ अगर हम बात करें दोस्तों प्रमोटर ने, प्रमोटर ने हिस्सेदारी अपनी हालांकि बढ़ाई हुई है, प्रमोटर ने लगभग 5% से अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई हुई है। अगर दोस्तों अगर हम इसकी हिस्सेदारी की बात करें प्रमोटर्स के, तो देखिए दोस्तों प्रमोटर ने लगभग 55% तक अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, जबकि 2019, 2018 की बात करें दोस्तों तो सिर्फ 50 की होल्डिंग थी, जो कि 5% बढ़ाई जा चुकी है। अगर एफ फॉरेन निवेशक की बात करें दोस्तों, देखिए फॉरेन निवेशक ने अपनी हिस्सेदारी 20 से बढ़ा चुकी है। उसके अगर उसके पहले की भी बात करें देखिए दोस्तों 2020 में भी 15% था और 2021 में 16%। उसी के साथ साथ अगर डीआई की बात करें ना दोस्तों, डीआई ने अपनी हिस्सेदारी कुछ कम कर ली। इसका मतलब ये नहीं कि ये शेयर छोटा मोटा है भाई। देखो इस शेयर में जितना पैसा बन सकता है ना अभी भी बहुत रैली आनी बाकी, क्योंकि देखो चाइना से प्रोडक्शन की डिमांड है। अगर देखिए दोस्तों बहुत बड़े बड़े इंडिया के अंदर प्रोजेक्ट चालू हैं, बहुत बड़े बड़े, तो जैसे कि आप श्रीलंका का भी प्रोजेक्ट ले सकते हो दोस्तों। अगर अडानी के कई सारे प्रोडक्ट की मतलब चल रहा है अडानी का प्रोजेक्ट, अडानी का मार्केट तो आप तो आप सभी लोग जानते ही हो। उसी के साथ अगर बात करें दोस्तों अगर स्टील की डिमांड की, तो दोस्तों स्टील डिमांड हर जगह पे, हर जगह पे, छोटे से खिलौने से लेके ना भाई इलेक्ट्रिक कार में तक इसका यूज़ हो रहा है। कॉपर के बिना तो इलेक्ट्रिक कार अधूरी ही है भाई। अगर बैटरी के अंदर भी जाए तो बैटरी तक इसी कॉपर का यूज़ कर रही है, तो हर बैटरी में कॉपर थोड़ा ना थोड़ा होता ही है। मान लो भाई कंपनी मल्टीबैगर है, वैसे किसी भी, किसी के भी कहने पर आपको निवेश नहीं करना चाहिए क्योंकि ये धोखादायक हो सकता है। आपको अपना, मैं बस अपना ओपिनियन रखना, आप खुद का रिसर्च करना भाई, आपके ब्रोकर से बात करना। अगर आपको ये अच्छा लगता है भाई तो इन्वेस्टमेंट ज़रूर करना, मैं तो कहूँगा हंड्रेड एंड वन परसेंट करना भाई, क्योंकि इसमें जो है ना रिटर्न की मामले अभी भी पचास रुपये का रिटर्न ये कंपनी कुछ आने वाले एक दो महीने में दे सकती है। पचास रुपये यानी भाई देख लो लगभग बीस परसेंट का मुनाफा दो मंथ में मिल ही जाएगा, कुछ भी होने दो। अगर इसी के साथ साथ अगर हम आरजे की भी बात करें दोस्तों, तो आरजे ने भी खुद कहा था उस टाइम में जबकि डीलिस्टिंग होनी थी, तब उसने कहा था कि भाई 300 प्लस नहीं, कम से कम 320, 340 के आसपास इस शेयर को बेचना। तो उसी के साथ साथ कहूँगा दोस्तों कि अपना ओपिनियन रखना हो, आप भी इस शेयर के बारे में रिसर्च करना और इसमें ज़रूर इन्वेस्टमेंट करना।